मेजर ध्यानचंद का नाम भारतीय हॉकी के इतिहास में स्वर्णाक्षरों में अंकित है। उन्हें हॉकी का जादूगर कहा जाता है और उनके खेल की कला ने भारत को विश्व के मानचित्र पर एक प्रमुख हॉकी राष्ट्र के रूप में स्थापित किया। उनका जन्म 29 अगस्त 1905 को उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद, अब प्रयागराज में हुआ था। उनके पिता भारतीय सेना में सूबेदार थे और ध्यानचंद का शुरुआती जीवन भी सैन्य वातावरण में बीता। प्रारंभिक जीवन और हॉकी के प्रति रुचि। ध्यानचंद का असली नाम ध्यान सिंह था। उन्हें हॉकी से कोई विशेष लगाव नहीं था, लेकिन अपने पिता की तरह वे भी भारतीय सेना में भर्ती हो गए। सेना में भर्ती होने के बाद ही उन्हें हॉकी की ओर आकर्षण हुआ। यह 1922 की बात है जब वे 16 साल की उम्र में भारतीय सेना में शामिल हुए। सेना में रहते हुए उन्होंने अपने हॉकी के खेल को निखारा। उनका खेल और उसकी कुशलता इतनी प्रभावशाली थी कि उनके साथी खिलाड़ी और अधिकारी भी उनके खेल की तारीफ करते नहीं थकते थे। ध्यानचंद को रात में अभ्यास करने की आदत थी, क्योंकि दिन के समय में उनके पास अभ्यास करने का समय नहीं होता था। यही कारण है कि उन्हें चंद चाँद नाम दिया गया, जिसका अर्थ है चाँद। रात के समय चांदनी में अभ्यास करने के कारण उन्हें ध्यानचंद कहा जाने लगा। अंतर्राष्ट्रीय करियर और उपलब्धियाँ। ध्यानचंद ने अपने करियर की शुरुआत 1926 में की और जल्द ही भारतीय हॉकी टीम के महत्वपूर्ण सदस्य बन गए। उन्होंने तीन ओलंपिक खेलों में भारत का प्रतिनिधित्व किया और हर बार स्वर्ण पदक जीता। एक, 1928 एम्स्टर्डम ओलंपिक। यह ओलंपिक ध्यानचंद के लिए महत्वपूर्ण साबित हुआ। भारत ने नीदरलैंड्स के एम्स्टर्डम में आयोजित इस ओलंपिक में अपनी पहली हॉकी प्रतियोगिता में भाग लिया और स्वर्ण पदक जीता। ध्यानचंद ने इस टूर्नामेंट में सबसे अधिक गोल किए, जिससे वे एक स्टार खिलाड़ी के रूप में उभरे। दो, 1932 लॉस एंजल्स ओलंपिक। इस ओलंपिक में भी भारत ने शानदार प्रदर्शन किया और स्वर्ण पदक पर कब्जा जमाया। भारतीय टीम ने 24 एक के विशाल अंतर से अमेरिका को हराया, जिसमें ध्यानचंद और उनके भाई रूप सिंह ने मिलकर 18 गोल किए। ध्यानचंद ने अकेले इस टूर्नामेंट में 12 गोल किए। तीन, 1936 बर्लिन ओलंपिक। बर्लिन ओलंपिक का आयोजन हिटलर के जर्मनी में हुआ था और इस ओलंपिक में भी ध्यानचंद ने अपनी हॉकी की कला का जादू बिखेरा। भारत ने जर्मनी को आठ एक के अंतर से हराकर स्वर्ण पदक जीता। इस मैच में ध्यानचंद ने तीन गोल किए और उनके खेल को देखकर हिटलर भी मंत्रमुग्ध हो गए। खेल शैली और विशेषताएँ। ध्यानचंद की खेल शैली में अद्भुत कौशल और नियंत्रण था। उनकी गेंद पर पकड़ इतनी मजबूत थी कि ऐसा लगता था जैसे गेंद उनकी हॉकी स्टिक से चिपक गई हो। उनकी पासिंग, ड्रिबलिंग और गोल करने की क्षमता अतुलनीय थी। वे एक बेहतरीन टीम प्लेयर थे और अपने साथी खिलाड़ियों को भी खेलने के लिए प्रेरित करते थे। उनके खेल की कला इतनी अद्भुत थी कि उन्हें अक्सर हॉकी का जादूगर कहा जाता था। उनके खेल की प्रशंसा न केवल भारत में, बल्कि विश्वभर में की जाती थी।
उनकी कुशलता और खेल की समझ के कारण वे हमेशा विरोधी टीम के लिए एक चुनौतीपूर्ण खिलाड़ी साबित होते थे। व्यक्तिगत जीवन और सेवा। ध्यानचंद का व्यक्तिगत जीवन सरल और अनुशासित था। उन्होंने 1922 में भारतीय सेना में शामिल होकर अपनी सेवा की शुरुआत की और 1956 में मेजर के पद से सेवानिवृत्त हुए। सेना में रहते हुए उन्होंने हॉकी खेलना जारी रखा और भारतीय सेना की टीम के लिए भी कई मैच खेले। सेवानिवृत्ति के बाद भी उन्होंने हॉकी से अपना नाता नहीं तोड़ा। वे कोच के रूप में नवोदित खिलाड़ियों को प्रशिक्षित करते रहे और खेल के विकास में अपना योगदान देते रहे। ध्यानचंद ने अपने जीवनकाल में न केवल एक खिलाड़ी के रूप में, बल्कि एक कोच और मेंटर के रूप में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। सम्मान और पुरस्कार। ध्यानचंद को उनके उत्कृष्ट खेल प्रदर्शन के लिए कई पुरस्कार और सम्मान से नवाजा गया। भारत सरकार ने 1956 में उन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया। उनके जन्मदिन 29 अगस्त को भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। उनके सम्मान में देशभर में कई हॉकी स्टेडियम और पुरस्कार भी स्थापित किए गए हैं। उनकी स्मृति में प्रतिवर्ष ध्यानचंद पुरस्कार भी दिया जाता है, जो खेल के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाने वाला एक प्रतिष्ठित पुरस्कार है। निधन और विरासत। ध्यानचंद का निधन 3 दिसंबर उन्नीस को हुआ, लेकिन उनकी विरासत आज भी जीवित है। उनके योगदान को भारतीय हॉकी के इतिहास में कभी नहीं भुलाया जा सकता। वे न केवल एक महान खिलाड़ी थे, बल्कि उनके खेल ने एक पूरे राष्ट्र को गर्वित किया। उनकी खेल की कला और उनके प्रति सम्मान के कारण उन्हें आज भी हॉकी के क्षेत्र में आदर्श माना जाता है। उनके जीवन और करियर से हमें ये सीखने को मिलता है कि समर्पण, मेहनत और अनुशासन से किसी भी लक्ष्य को प्राप्त किया जा सकता है। मेजर ध्यानचंद ने न केवल भारतीय हॉकी को, बल्कि विश्व हॉकी को भी नए आयाम दिए। उनका खेल हमेशा प्रेरणा का स्रोत रहेगा और उनके नाम को खेल इतिहास में हमेशा सम्मान के साथ याद किया जाएगा।